First scanner turns your android devices into multiple pages for your documents received to your business cards It is a free application, so let's start the video Hello friends, how are you? हमेशा की तरह मैं आपका मेरे चनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Friends, यह वीडियो आपके लिए बहुत काम के हो सकती है इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप इस वीडियो को बिना स्किप किये शुरू से लेकर end तक देखे Friends, अक्सर यह होता है कि हम किसी important document की तस्वीर लेते हैं और हम जब उसे print करवा लेते हैं तो हमें वे तस्वीर ना की शिरफ dark बलकि वो पढ़ने लाइक भी ने रहती अगर Friends, आपको भी यही दिक्कत का सामना करना पड़ता है तो मैं आपके लिए इसका solution लेकर आया हूँ इस solution नाम है Friends, First Scanner अगर आप चाहे Play Store पे जाके देख सकते हैं इसके अभी तक 10 million download है और 4.6 की rating है Friends तो हम इस वीडियो को start करते हैं तो Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने Fast Scanner application डाउनलोड कर लिया है Friends, आप देख रहे होंगे यहाँ पे दो-दो application है Friends, यह Simple version है यहाँ पे इसका Pro version है मैं आपको सजेस्ट करूँआ कि आप Pro version ही डाउनलोड करें तो Friends, हम इसे कर लेते हैं यहाँ से Open Friends, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको काफी सारे document दिख जाते हैं जो मैंने पहले से scan करके PDF बना हुए है Friends, अगर आप किसी document की photo लेना चाहते है तो आप यहाँ से camera icon पर click कीजिए और photo लीजिए और उसका PDF बनाईए Friends, हमारे mobile में पहले से भी photo गिरी हुई है तो हम उसको कर लेते हैं चेक, यहाँ से हम कर लेंगे import from gallery Friends, जैसा कि आप देख सकते हैं यह photo काफी धुंदले है हमें थोड़ा साथ print करवाना है तो हम यहाँ पर इसे कर लेते simple click इसे कर लेते open Friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं आप इसे हाथ से adjust कर सकते हैं यहाँ पर आप उसको थोड़ा cropping करना पड़ेगा जैसे मैंने यहाँ पर अपने हाथ से cropping कर लिया है तो Friends, यह देख सकते हैं आप अभी कितना readable हो चुका है आप चाहें तो इसका color correction भी set कर सकते हैं आप इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं Friends, यहाँ पर आप इसको ले सकते हैं black and white में यहाँ पर आप इसका color option ले सकते हैं और Friends, अगर आप चाहें तो यहाँ पर gray और यहाँ पर जैसे simple आपने photo क्लिक किया है वो आ जाएगी देखो Friends, यह कितना बेकार है इसमें सबसब कुछी दिखाई नहीं दे रहा तो मैं यहाँ से इसका ले जुँआ, black and white तो Friends, मैं यहाँ पर कर लेता हूँ, simply click यहाँ पर हम document को नाम दे देंगे जैसे मैं इस document को नाम देता हूँ, trial यह देखिए Friends, यह आपको कितना readable बन गया है और आपको यहाँ पर काफी सारे option मिल जाते हैं और अगर आप चाहें तो इसका PDF बनाना चाहते हैं तो आप और भी import कर सकते हैं ने तो आप इसे gallery में share कर सकते हैं एक photo की तरह है, document का rename कर सकते हैं Friends, अगर आप इसको share करना चाहते हैं तो आपको यह भी option मिल जाता है आप email भी कर सकते हैं और यहाँ पर share भी कर सकते हैं Friends, अगर आपके पास काफी सारे photos हैं आप उनका PDF बना के share करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर PDF पर click कीजिए अगर आपके पास only एक photo API पर click कर सकते हैं और Friends, आप अपने Gmail पर drive में share कर सकते हैं WhatsApp से share कर सकते हैं, Bluetooth से Friends, आपने देखा कि यह कितना आसान एप है जिसे आप बहुत आसानी से अपने किसी भी दुझले photo को PDF बना सकते हैं और उसे साफ प्रिंट कर वा सकते हैं Friends, आपको यहाँ पर काफी सारे options जाते हैं Settings के, Settings में आप जाएंगे Friends आपको देखते हैं दो-चार option और मिल जाते हैं आप इसे yes कर सकते हैं या फिर no भी कर सकते हैं Friends, आप यहाँ पर अपने document का size ले सकते हैं कि आपको A4 लेना है या business card के जैसा लेना है तो आप इसे हर दम A4 यह रखें, वो आपके लिए best रहेगा तो Friends, आपने देखा कि यह कितना आसा अप है और एक छोटा सा अप आप आपके लिए कितना useful है अगर Friends, आपको वीडियो पसंद आई तो आप चैनल को subscribe कीजिए वीडियो को like कीजिए और Friends, अगर आपका कोई suggestion है या अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो Friends, नीचे comment section में जाके comment कीजिए और अपने question को वहाँ पर put कीजिए तो Friends, तब तक के लिए अलवीदा बाए बाए मिलते हैं अगले वीडियो में चैनल को subscribe कीजिए ताकि आपके लिए ऐसे ऐसे बहुत सारे useful वीडियो मैं लाता रहे